Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. दोस्तों, Indian Navy की आपका Official Notification जारी कर दिया है। आपको दोस्तों मैंने जब अपडेट किया था तो आपके पास शॉर्ट नोटिस था, लेकिन आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये जो आपका Official Notification आ चुका है Indian Navy 01/2022 के लिए। और यहाँ पे 10वीं एंड 12वीं पास अगर आप कैंडिडेट हैं तो आप SSR MR भर्ती दोस्तों आप देख सकते हैं। और ये नई भर्ती होगी, पूरी जानकारी आप इस भर्ती की आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और जो भी कैंडिडेट्स नए आए हैं बिल्कुल दोस्तों ऑथेंटिक जानकारी, अगर आप 100% रियल जानकारी चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्योंकि जब मैंने आपका जो शॉर्ट नोटिस का वीडियो डाला था तो उसमें आप बहुत सारे कैंडिडेट ने इसे फेक बताया था, लेकिन फाइनली भर्ती का Official Notification भी आ चुका है। तो गाइज आप देख सकते हैं ये जो कि आपका Notification है जो कि यहाँ पे आ चुका है, इसमें हम पूरी जानकारी हम देख लेंगे और ये आपका Notification है ऑफिशियली आ चुका है। तो गाइज हम इस भर्ती में क्या-क्या देखने वाले हैं, इंपॉर्टेंट डेट, एज लिमिट और आपके Indian Navy की स्पोर्ट्स कोटा की जो वैकेंसी है इसमें आपके कौन-कौन से गेम शामिल किए गए हैं और सिलेक्शन कैटेगरी और मेडिकल स्टैंडर्ड। और उस भर्ती का ये जो आपका Official Notification है मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक डाल दिया है, वहां पे जाकर आप फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइज इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट की अगर हम बात करें तो आपका जो स्टार्टेड डेट रहेगा वो 11 दिसंबर रहेगा और आपकी Last date रहेगी वो 25 दिसंबर रहेगी। आप जो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। भर्ती का जो फॉर्म है वो आपका ऑफलाइन मोड रहने वाला है, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों यहाँ पे इच्छुक कैंडिडेट अपनी डीओबी दोस्तों यहाँ पे नोट कीजिएगा, जो कि यहाँ पे दोस्तों एक जो आपके यहाँ पे जो है ऑफिसर के लिए है उसके लिए यहाँ पे जन्म डेट आपकी 1 फरवरी 2000 से लेकर 31 जनवरी 2005 रहेगी। एसएसआर के लिए 1 फरवरी 2001 से लेकर 31 जनवरी 2005 है, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। एमआर में आप जाना चाहते हैं बोर्न बिटवीन 01 से, से लेकर अप्रैल 2001 से लेकर 31 मार्च 2005 तक आप आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों एक चीज़ आपको पता है कि जो अगर आप एसएसआर में जाएंगे तो 12वीं पास चाहिएगा और वास्तव में उसके लिए आपको सबसे इम्पोर्टेंट ये भी है कि आपके पास कोई ना कोई गेम सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। कौन-कौन से गेम है ये चीज़ आपको मैं बता दूंगा। और यहाँ पे आपके दोस्तों एमआर में अगर जाना चाहते हैं तो आपके पास 10वीं पास यहाँ पे होना चाहिए। तो ये दोस्तों आपके लिए, और आपके पास गेम सर्टिफिकेट भी यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपके यहाँ पे, अ, स्केट्स की। तो यहाँ पे कौन-कौन से गेम है वो नोट कर लीजिएगा। Indian Navy application unmarried sports candidates have participate international, और आप जो junior for senior national championship, senior state championship, all India university champions in athletics. आपके पास अगर बास्केटबॉल है, बॉक्सिंग है, क्रिकेट है, फुटबॉल है, ये सारे गेम्स हैं जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, जो कि कुछ मैंने आपको बता दिए हैं।
सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है आपकी सैलरी को लेकर, तो सैलरी दोस्तों चौदह हज़ार छह सौ आपका दोस्तों यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड रहेगा और उसके बाद आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर तिरालीस हज़ार सौ रुपये तक आपका यहाँ पे रहेगा। और ये दोस्तों आपकी ग्रुप सी लेवल की वैकेंसी है, जिसमें आप जो यहाँ पे देख सकते हैं लेवल थ्री, तो ये आपका यहाँ पे देख सकते हैं। एक जो सबसे बड़ा डाउट रहता है आपका सिलेक्शन प्रोसेस की किस प्रकार से जो डिजर्विंग कैंडिडेट्स होंगे उनको यहाँ पे कॉल किया जाएगा, बुलाया जाएगा दोस्तों यहाँ पे नेवल सेंटर पे, जो आपका वहाँ पे सेंटर लगता है उसके ऊपर आपको बुलाया जाएगा। और जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई करेंगे उनके लिए यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होगा वहाँ पे। ये कहाँ का है आप खुद नोट कर लीजिएगा, I N S, और यहाँ पे आप देख सकते हैं I N S Hambla Mumbai का है ये। इसके बाद यहाँ पे आपको जो इनरोलमेंट लिस्ट declare की जाएगी, तो ये प्रोसेस दोस्तों आपकी यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रही जाएगी। मेडिकल में यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, मिनिमम आपकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगा, वेट एंड चेस्ट आपका शुड दोस्तों यहाँ पे उसके बाद मिनिमम चेस्ट पाँच सेंटीमीटर फुल आउट रहेगा, लगभग अस्सी के रिगार्डिंग दोस्तों यहाँ पे आपका रहता है अस्सी सेंटीमीटर आपका जो कि सीना होना चाहिए। फॉर्म को किस प्रकार से फिलअप करना है दोस्तों, अगर आपका वीडियो में अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा तो मैं आपको फिलअप करके भी बता दूंगा कि आपके यहाँ पे लगभग हम टारगेट रखते हैं कि आपका वन के व्यूज अगर आते हैं तो आपको मैं ऑफलाइन फॉर्म जो दोस्तों भर के दिखा दूंगा। ये आप देख सकते हैं ए फोर साइज में आपका दोस्तों यहाँ पे रखना है, ऑफलाइन आपको फॉर्म भेजना है, इसमें आपको दस रुपये का डाक टिकट भी लगाना है। तो ये आपका यहाँ पे प्रोसेस है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे दस रुपये का डाक टिकट आपको लगाना है। पूरी चीज़ आप मेंशन कर देना, ये चीज़ आपके देख लीजिए आपको मैंने दिखा दी है, फ़ोटो वगैरह आपको मेंशन करनी है। ये आपका जो है आपका एड्रेस है जिस पे यहाँ पे आपको सेंड करना है। तो एप्लीकेशन फॉरवर्ड दोस्तों यहाँ पे आपको एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पे आपको यहाँ पे सेंड करना है। तो आप देख सकते हैं जो कि दोस्तों एप्लीकेशन आर फॉरवर्ड टू, तो यहाँ पे और ये आपका दस रुपये का डाक टिकट लगाना बिल्कुल भी मत भूल जाना, अगर नहीं लगाओगे तो फॉर्म दोस्तों रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब देख लीजिए आप ऑफलाइन फॉर्म किस प्रकार का है। तो दोस्तों इस प्रकार का प्रिंट रहेगा, ये आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा। टेलीग्राम का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है जीरो वन दो हज़ार बाईस। और इस प्रकार का बिल्कुल नॉर्मल है, आपको नेम है कैपिटल में मेंशन करना है, फादर का नेम है, परमानेंट एड्रेस है, और यहाँ पे एड्रेस विद पिन कोड आपको यहाँ पे पूरी चीज़ें यहाँ पे मेंशन करनी है। उसके बाद यहाँ पे एजुकेशन है आपका, जो डीपीओ है, एसएसआर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन करनी है। एजुकेशन है एकदम नॉर्मल सा है, यहाँ पे डिक्लेरेशन और आपको सिग्नेचर और यहाँ पे आपको इस प्रकार से यहाँ पे फ़ोटो लगाकर इस चीज़ को सेंड कर देना है जो आपको एड्रेस दिया गया है।
तो यहाँ पे आपको एड्रेस भी दोस्तों मेंशन करना है, पूरी चीज़ें आपको करके इसको फॉर्म को भेज देना है। और आप अगर ऑफलाइन अगर भेजवाना चाहते हैं, आपको कोई भी दोस्तों आप अगर अच्छा वीडियो का रिस्पॉन्स रहेगा तो आपको ज़रूर दोस्तों उसमें बता दिया जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी कैंडिडेट नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो इंस्टाग्राम टेलीग्राम दोनों पे जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।